एक व्यापारी कहीं विदेश जा रहा था। रास्ते में वह एक होटल में रात को रहा और सवेरा होते होते वहां से चल दिया। निश्चित स्थान पर जाने के बाद देखता क्या है कि उसकी रुपए की थैली पाकेट से गायब है। उस थैली में तीन सौ रुपए की रकम थी जो आज के समय के हिसाब से हजारों की होगी। व्यापारी ने उस थैली के मिलने की आशा छोड़ दी और वे उस बात को भूल गया। उस मुसाफिर के जाने बाद होटल वाले लड़के की नजर होटल के आंगन में पड़ी, थैली पर गई, पर उस समय उसने अपना हाथ न डालकर अपने बाप के पास आकर उसके बारे में कहा। बाप ने बेटे की बात सुनकर कहा, बेटा तू उस थैली के ऊपर कुछ पत्ते और पेड़ की डाली फैला दे। इसके अनुसार लड़के ने थैली के ऊपर पत्ते और डालियां डालकर उसे ढक दिया। कुछ दिनों बाद वह मुसाफिर लौटकर उस होटल में रात को रहा। बातचीत के सिलसिले में उसने उस खोई हुई थैली की बात कही। उसकी बात पूरी होते ही वो होटल वाला बोला, आपकी थैली जहाँ पड़ी है उस जगह को यह मेरा लड़का आपको दिखला देगा। उस पर इसने अपना हाथ नहीं लगाया है, केवल ऊपर से ढक दिया है। वह व्यापारी उस लड़के के साथ वहां गया और पत्तों तथा डालियों को हटाकर अपनी थैली को बाहर निकाला। फिर होटल में आकर उसने उस लड़के की खूब बड़ाई की। इस प्रकार जिसको पराये माल को छूने की भी इच्छा नहीं होती, वह लड़का बड़ा ईमानदार गिना जाता है।